हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम class 10th का जो बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें Question Paper में किस पैटर्न में क्वेश्चन पूछे जाएंगे आज के इस वीडियो में हम देखेंगे और एक sample paper जो है उसी टाइप का हम सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि किस टाइप का हमें Question Paper पूछा जाएगा। तो Question Paper हमारा तीन घंटे का होगा, ठीक है, जिसमें पार्ट ए होगा सेक्शन वन, ठीक है। अब इसमें हमारे पास कितने क्वेश्चन होंगे? क्वेश्चन होंगे इसमें हमारे पास सोलह, ठीक है। इसमें हमारे पास पार्ट वन में सोलह क्वेश्चन होंगे, ठीक है। पार्ट वन में हमारे पास सोलह क्वेश्चन है। अब पार्ट टू में हमारे पास जो है वो आएगा हमारा केस स्टडी के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अब ये जो है केस स्टडी इस बार हमारा इंट्रोड्यूस किया गया है, तो केस स्टडी में हमारे पास किस टाइप के क्वेश्चन होंगे वो हम इस वीडियो में हम देखेंगे और उसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो पार्ट टू में हमारे पास किस टाइप के क्वेश्चन होंगे? केस स्टडी के क्वेश्चन होंगे, जो कि हमारे पास चार क्वेश्चन होंगे, case study one, case study two, case study three और केस स्टडी फोर, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर चार क्वेश्चन है केस स्टडी के, उसको किस तरीके से सॉल्व करना है आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। और उसके बाद हमारे पास आता है पार्ट बी। अब पार्ट बी में हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी वन से लेकर थर्टी सिक्स तक का। तो जो Question Paper ये होगा वो टोटल थर्टी सिक्स क्वेश्चन का होगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आइए अब इस Question Paper को हम सॉल्व करते हैं। अब हमारे पास यहाँ पर सेक्शन फर्स्ट है जो कि वन मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, यहाँ पर सोलह क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहले क्वेश्चन में बोला गया है what is the HCF of two consecutive even number. दो क्रमागत सम संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात कीजिए, ठीक है। सम संख्याएं कौन सी होती है, हम यहाँ पर करेंगे सॉल्यूशन फर्स्ट वाले का, ठीक है। तो जो हमारे पास सम संख्याएं हैं, सम संख्या, सम संख्या कौन कौन सी, जैसे दो हो गया, चार, छः, आठ, दस, ठीक है। इस तरीके से जो नंबर होंगे जो दो से भाग होंगे वो हमारी सम संख्या होती है। अब इसमें बोला क्रमागत सम संख्या, तो कोई भी हम दो नंबर ले लेते हैं जो क्रमागत हो, जैसे कि दो चार ले लें, छः आठ ले लें, आठ और दस ले लें, ठीक है। ये क्रमागत है क्योंकि आठ के बाद दस आ रहा है, छः के बाद आठ आ रहा है, ठीक है। तो अगर जैसे मैं ले लूँ छः और आठ, अब इन दोनों का अगर मैं एचसीएफ पूछूँ, ठीक है, तो इन दोनों का एचसीएफ क्या होगा, इन दोनों का एचसीएफ होगा दो, ठीक है। अगर मैं इसको डिवाइड करूं छः से तो ये हमारा कितना हो गया, छः कम छः, दो बचा। अब दो को करेंगे छः से दिया छः, तो हमारा एचसीएफ क्या हो गया, हम यहाँ पर एचसीएफ हो जाएगा हमारा दो, ठीक है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अब अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है, question number second. Question number second में हमें क्या बोला गया है, यदि बहुपद, हमें एक बहुपद दे रखा है k x square plus two x plus three k के शून्यांकों का योग उनके गुणनफल के बराबर हो तो के का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास जो बहुपद दे रखा है पॉलिनोमियल, वो कौन सा दे रखा है, वो दे रखा है k x square plus two x plus three k. ठीक है, तो हमारे पास ए क्या हो जाएगा यहाँ पर, के हो गया, बी क्या हो जाएगा यहाँ पर, टू हो जाएगा, और सी क्या हो जाएगा, थ्री के हो जाएगा। ठीक है, अब शून्यांकों का योग, शून्यांकों का योग मतलब अल्फा प्लस बीटा, वो होता है हमारा माइनस बी अपॉन में ए होता है, तो ये हो जाएगा माइनस का दो बटे में के। और इसी तरीके से शून्यांकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा, वो होता है सी अपॉन में ए, तो सी हमारा थ्री के हो गया और ए हमारा के हो गया। ठीक है, तो के से के कट जाएगा तो हमारा यहाँ पर तीन ही आएगा ये। अब इसमें ये बोला है कि शून्यांकों का योगफल और गुणनफल दोनों क्या है, बराबर है। तो अगर मैं लिखूं माइनस टू अपॉन में के इक्वल टू थ्री, ठीक है, ये वाला और ये जो अल्फा इंटू बीटा है थ्री आया है, वो दोनों बराबर हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, three k equal to minus two, तो के की वैल्यू क्या हो गई, माइनस का दो बटे में तीन, तो इसमें के की वैल्यू हमारे पास माइनस का दो बटे तीन हो गई। ठीक है, आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, इसमें क्या बोला गया है, के के किस मान के लिए निम्न समीकरणों दो संपाती रेखाओं को दर्शाएगी। ठीक है, यहाँ पर दो इक्वेशन दे रखी है हमारे पास, three x minus y plus eight equal to zero, second है six x minus k y equal to minus sixteen. ठीक है, तो ये बोला गया कोइंसिडेंट लाइन रिप्रेजेंट करेगी, तो इस केस में हमारे पास जो कंडीशन होती है वो क्या होती है, ए वन अपॉन में ए टू इक्वल होता है बी वन अपॉन में बी टू के। ठीक है, थर्ड वाला कर रहे हैं हम, तो ए वन हमारा थ्री हो जाएगा, ठीक है, ए टू हमारा सिक्स हो जाएगा। इसी तरीके से बी वन हमारा माइनस का वन हो जाएगा और बी टू हमारा क्या हो जाएगा, माइनस का के हो जाएगा। माइनस से माइनस कैंसिल, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, थ्री के इक्वल टू सिक्स, तो के की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, सिक्स अपॉन में थ्री टू आ जाएगी। ठीक है, तो ये थर्ड का आंसर हो गया। अब हमारे पास जो अब फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया है, इसमें बोला गया है एक द्विघात समीकरण बताएं जिसके मूल दी गई समीकरण के दुगने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास जो इक्वेशन दे रखी है वो क्या है, two x square minus five x plus two equal to zero. ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके रूट्स निकाल लेते हैं। तो रूट्स के लिए फैक्टर करेंगे तो two x square minus four x minus x plus two equal to zero, यहाँ से टू एक्स कॉमन आ गया तो एक्स माइनस टू बचा, यहाँ से one common minus one common है तो एक्स माइनस टू। ठीक है, तो हमारे पास जो इसके रूट्स होंगे फैक्टर तो हमारे पास टू एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू हो गए हैं। तो रूट्स कौन कौन से हो जाएँगे, मतलब कि इसका जो एक्स की वैल्यू है एक तो आएगी वन अपॉन में टू और दूसरी आएगी टू, ठीक है। तो ये तो इसके रूट्स हो गए, शून्यांक हो गए। अब उसने बोला है कि एक द्विघाती समीकरण बताएँ जिसके मूल दी गए समीकरण के दुगने हों। तो इस इक्वेशन के जो रूट्स हैं ज़ीरो हैं, वो हमारे पास एक बटे दो और दो आए हैं। तो हमें दूसरी इक्वेशन बतानी है जिसके रूट्स क्या होंगे, इससे दुगने होंगे। तो उसके मैंने अगर मैं अल्फ़ा लूँ तो अल्फ़ा उसका दुगना होगा एक बटे दो का, तो एक आ जाएगा, ठीक है। और बीटा जो है दो का दुगना हो जाएगा तो चार हो जाएगा, ठीक है। तो उसके रूट हो जाएँगे वन और फोर। तो उसकी इक्वेशन निकालने के लिए क्या होगा, इक्वेशन निकालना होती है x square minus sum of roots, शून्यांकों का योगफल इंटू एक्स प्लस शून्यांकों का गुणनफल, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ठीक है। तो x square minus alpha plus beta, तो वन प्लस फोर एक्स और इन दोनों का गुणन one into four equal to zero, तो x square minus four x plus ये हो जाएगा हमारा फाइव एक्स और ये हो जाएगा हमारा फोर इक्वल टू ज़ीरो। तो ये वाली इक्वेशन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें बोला है write the discriminant of the quadratic equation, निम्न द्विघात समीकरण के विविक्तिकर का मान बताएँ, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का। तो हमारे पास यहाँ दे रखा है एक्स प्लस फाइव का square equal to two five x minus three. तो इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा x square plus twenty five plus ten x equal to ten x minus six, ten x से टेन एक्स कट गया, ठीक है। तो x square plus twenty five plus six equal to zero, तो एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, x square plus thirty one equal to zero हो गया। अब पूछा गया डिस्क्रिमिनेंट पूछा है, डी पूछा है, तो डी निकालने का फॉर्मूला होता है b square minus four a c. तो बी तो यहाँ पे है ही नहीं, ठीक है, तो ज़ीरो हो जाएगा। और फोर ए हमारा कितना दे रखा है वन, और सी कितना दे रखा है थर्टी वन। तो इसको अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो ये कितना आ जाएगा माइनस का वन ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया वन ट्वेंटी फोर आएगा इसका आंसर, ठीक है, एक सौ चौबीस माइनस का, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा हमारा फिफ्थ वाले का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोला है, find the sixth term of the AP. तो यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ा करेक्शन है, एपी जो होगी ये 17 है, ये 14 होगा और ये 11 होगा, ठीक है। तो जो एपी है वो क्या है, वो है हमारे पास 17, 14, 11। तो हमें इसकी सिक्स टर्म पूछी है, तो फर्स्ट टर्म तो ए हमारा 17 हो जाएगा, डी हो जाएगा हमारा 14 में से 17 गए तो माइनस का 3, और एन हमारा दे रखा है 6। तो सिक्स टर्म निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा a plus n minus one into d.
तो सत्रह छः माइनस एक और डी हमारा माइनस का तीन, तो ये हो जाएगा सत्रह जमा पाँच गुना माइनस तीन, तो ये कितना हो जाएगा सत्रह पाँच या पंद्रह माइनस का पंद्रह, ये आएगा दो, ठीक है। तो ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा कितना, टू, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सातवां, इसमें क्या बोला गया है, यदि संख्याएँ x minus दो, चार एक्स माइनस एक, पाँच एक्स जमा दो समांतर श्रेणी में है तो x का मान ज्ञात करें। हमें ये बोला कि एक ए पी है, ठीक है, मतलब क्वेश्चन नंबर सेवन्थ कर रहे हैं हम पहले। तो ए पी हमें बोला गया है कि फर्स्ट टर्म हो जाएगी x minus two, second term हो जाएगी फोर एक्स माइनस वन और थर्ड टर्म हो जाएगी फाइव एक्स प्लस टू। तो हमें पूछा क्या है, ये एक ए पी दे रखी है, पूछा है कि इसका x का वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो अगर ये ए पी है तो इनका कॉमन डिफरेंस ये ए वन है, ये ए टू है और ये ए थ्री है, ठीक है। तो अगर ए पी है तो इनका जो समा कॉमन डिफरेंस है डी बराबर होगा, ठीक है, मतलब A two minus A one बराबर होगा A three minus A two के, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा four x minus one minus कर देंगे एक्स माइनस टू को, और ये कितना हो जाएगा five x plus two minus four x minus one. तो इसको अगर मैं थोड़ा ब्रैकेट ओपन कर दूं तो कितना हो जाएगा माइनस एक्स प्लस का two, five x plus two minus four x plus का वन, ठीक है। तो ये जाएगा three x plus one equal to x plus three, ठीक है। तो ये हो जाएगा two x equal to two, so x कितना आ गया हमारे पास वन आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का जो आंसर है एक्स की वैल्यू वो वन हो जाएगी। अब देखते हैं एट्थ क्वेश्चन का सॉल्यूशन, ठीक है। अब एट्थ में क्या बोला गया है, इसमें बोला गया है एक शंकु, अर्धगोला व बेलन, एक बेलन समान आधार तथा समान ऊंचाई के हैं, उनके आयतनों का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो इसमें ये बोला है कि एक शंकु है, एक कोन दे रखा है, ठीक है, एक कोन है और एक अर्धगोला है, अर्धगोला मतलब हेमिस्फीयर है, ठीक है, एक हेमिस्फीयर है और एक सिलेंडर है, बेलन है। तीनों की जो ऊंचाई और आधार है वो समान है, ठीक है, आधार और ऊंचाई समान है, ठीक है। तो हमें पूछा क्या है, इनके आयतनों का अनुपात बताओ, ठीक है। तो अगर दोनों का आधार सेम है तो दोनों का रेडियस भी सेम होगा, ठीक है। इसका अगर रेडियस are है तो इसका रेडियस भी आर होगा और इसका रेडियस भी आर ही होगा, ठीक है। अब ऊंचाई भी समान बोली है, ठीक है, तो अगर ऊंचाई समान बोली है तो अगर ये अर्धगोला है, ठीक है, हेमिस्फीयर है, तो इसकी हाइट क्या होती है, रेडियस के बराबर होती है, ठीक है। तो इसकी हाइट भी क्या होगी, रेडियस के बराबर होगी, और इसकी हाइट भी क्या होगी, रेडियस के बराबर होगी, ठीक है। तो अब बोला कि तीनों के आयतनों का अनुपात निकालना, वॉल्यूम वॉल्यूम का रेशो निकालना है। तो इसका वॉल्यूम क्या होता है, वन अपॉन में थ्री पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, इसका आर वन ले लिया, ठीक है, और ये एच वन हो गया, ठीक है। और सेकंड है हेमिस्फेयर का टू अपॉन में थ्री पाई आर क्यूब और इसका होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो वन अपॉन में थ्री पाई आर तो इसका आर ही रहेगा, आर स्क्वायर एच भी कितना हो जाएगा इसका आर ही होगा इंटू are, और यहाँ पर टू अपॉन में थ्री पाई आर क्यूब और यहाँ पर भी पाई आर स्क्वायर एच इसका रेडियस ही है तो आर ही रहेगा, ठीक है। पाई से तो पाई कैंसिल हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बचा, आर क्यूब अपॉन में थ्री, यहाँ पर टू अपॉन में थ्री आर क्यूब और यहाँ पर आर क्यूब, आर क्यूब से आर क्यूब कट जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास अब क्या बचेगा, यहाँ वन अपॉन में थ्री, ये टू अपॉन में थ्री और ये वन। अगर मैं एलसीएम ले लूँ यहाँ पर तो इसको मेरे को थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब डिनोमिनेटर में थ्री आ गया है तो इसका जो रेशो होगा वो क्या हो जाएगा, वन टू और थ्री का, तो इसका आंसर हो जाएगा one ratio two ratio three का, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। इसमें क्या बोला है, find the common difference of AP. हमें इस एपी का समान, ये जो हमें समांतर श्रेणी दे रखा है, इसका सर्वांतर के हाथ बताना है, डी निकालना है, ठीक है। क्या निकालना है, डी निकालना है। तो हमारे पास पहली टर्म दे रखी है एक बटे पी, दूसरी है one upon one minus P upon P और सेकंड है ये वाली, ठीक है। तो हमारे पास जो है ए वन दे रखा है वन अपॉन में पी, ठीक है। ए टू दे रखा है वन माइनस पी अपॉन में पी और ए थ्री दे रखा है one minus two P upon में पी, ठीक है, ये दे रखा है। तो हमारे पास जो क्वेश्चन में बोला गया है वो ये बोला है कि ये ए पी है, तो अभी A two minus A one equal to equal to कितना हो जाएगा हमारे पास, ए टू हमारे वन माइनस पी अपॉन में पी माइनस वन अपॉन में पी, एलसीएम तो पी रहेगा, तो one minus P minus one, one से वन कैंसिल हो जाएगा, तो माइनस पी अपॉन में पी कैंसिल करके माइनस वन, तो इसका जो कॉमन डिफरेंस है या डी जो है वो हमारे पास माइनस का वन हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन देखते हैं। दसवें क्वेश्चन को देखते हैं क्या करना है। इसमें बोला है write the statement of fundamental theorem of arithmetic, ठीक है, तो ये तो आप कर सकते हैं। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ जो है, इलेवेंथ में बोला है केंद्रीय प्रवृत्ति की तीनों मापों के बीच संबंध बताने वाला सूत्र लिखना है, ठीक है। सॉल्यूशन करेंगे हम ग्यारहवें का, मतलब मीन मीडियन मोड में क्या रिलेशन होता है वो पूछा गया है, ठीक है। तो वो क्या होता है, वो होता हमारा mode equal to three median minus two mean. Hindi में लिखेंगे बहुलक बराबर थ्री माध्यिका माइनस दो माध्य। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर बारहवा देखते हैं। बारहवें में क्या बोला है? बारहवें में बोला है कि एक त्रिभुज है ए बी सी, ठीक है, तो यहाँ पर एक त्रिभुज है, ये एक ट्राइंगल दे रखा है ए बी और सी। अब यहाँ पर बी डी ई जो है वो पैरेलल है, डी ई जो है वो पैरेलल है बी सी के। अब इसमें ए डी जो है, ए डी जो है वो एक्स प्लस थ्री दे रखा है, डी बी जो है वो थ्री एक्स प्लस नाइनटीन दे रखा है, और ए ई जो है वो एक्स है, और सी ई जो है वो थ्री एक्स प्लस फोर है। तो एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, अगर ये पैरेलल है तो ए डी अपॉन में डी बी बराबर होगा ए ई अपॉन में ई सी के, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा एक्स प्लस थ्री अपॉन में three x plus nineteen equal to x upon में three x plus four, cross multiply कर देंगे, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा three x square plus nineteen x equal to, इसको करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास three x square plus four x plus nine x plus twelve, ठीक है। थ्री एक्स से थ्री, थ्री एक्स स्क्वायर से थ्री एक्स स्क्वायर कट गया, तो ये हो जाएगा nineteen x equal to thirteen x plus twelve, ये आएगा हमारा कितना six x equal to twelve, तो एक्स हमारा कितना हो जाएगा बारह बटे छः दो, तो इसका आंसर हो जाएगा टू। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में बोला है आप एक से सौ के बीच में कोई संख्या चुनते हैं तो उसके अभाज्य होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। प्राइम नंबर होने की प्रोबेबिलिटी पूछी गई है, ठीक है। अब एक से सौ के बीच में कितने प्राइम नंबर होते हैं? एक से सौ के बीच में हमारे पास जो प्राइम नंबर होते हैं वो होते हैं पच्चीस, ठीक है, ठीक है। जैसे प्राइम नंबर स्टार्ट कहाँ से होते हैं, जैसे टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, इसी तरीके से करते हुए टोटल सौ, एक से सौ के बीच में टोटल कितने प्राइम नंबर होते हैं, पच्चीस प्राइम नंबर होते हैं, ठीक है। अब हमें बोला है कि अभाज्य संख्या होने की प्रायिकता ज्ञात करनी है, तो पच्चीस हमारे पास टोटल प्राइम नंबर हैं, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी निकाल हो जाएगी इसकी हमारे पास पच्चीस बटे में सौ, ठीक है, पच्चीस बटे में सौ, इसको काट देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा आंसर, एक बटे चार, तो तेरहवें का आंसर हो जाएगा एक बटे चार। अब क्वेश्चन नंबर चौदहवा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदहवें में बोला है टेन एक्स इक्वल टू दे रखा है हमें ये, तो एक्स का मान ज्ञात करना है, तो टेन एक्स इक्वल टू दे रखा है साइन पैंतालीस गुना कॉस पैंतालीस। साइन पैंतालीस की वैल्यू कितनी होती है, एक बटे रूट दो, कॉस पैंतालीस की भी सेम होती है एक बटे रूट दो जमा, और साइन तीस की वैल्यू कितनी होती है, साइन तीस होता है वन अपॉन में टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन अपॉन में टू प्लस वन अपॉन में टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये हमारा सिर्फ दोनों को ऐड करूँगा तो वन ही आएगा, ठीक है, हाफ प्लस हाफ वन हो गया, तो ये इक्वल हो गया हमारे पास टेन एक्स के। अब टेन की वैल्यू किस डिग्री पर, कितने डिग्री पर एक होती है, तो जो होती है कितने पर होती है, पैंतालीस डिग्री पर, तो एक्स का मान कितना हो गया, पैंतालीस डिग्री। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रवा है, इसमें ये बोला है तीन सिक्कों को एक साथ उछालने पर दो चित आने की प्रायिकता ज्ञात होगी, क्या होगी, ठीक है। If three different coins are tossed together then find the probability of getting two heads. तो अगर हम तीन कॉइन को अगर एक साथ उछालते हैं तो कौन कौन सी पॉसिबिलिटी है हमारे पास, ठीक है, हमारे पास जो है पॉसिबिलिटी है हेड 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 की, हेड हेड टेल की, हेड टेल हेड की, टेल हेड हेड की, ठीक है, और हेड टेल टेल की, टेल हेड टेल और हेड और टेल टेल हेड और तीनों टेल। तो टोटल कितनी पॉसिबिलिटी है, आठ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है। तो हमें किस चीज़ की प्रोबेबिलिटी पूछी है, हमें बोली है कि find the probability of getting two head. तो दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी पूछी है, तो यहाँ पर दो हेड, इसमें भी दो हेड आ रहे हैं, ठीक है, एक दो तीन और चार, तो चार पॉसिबिलिटी हैं जिसमें हमारे पास दो हेड हैं। अगर यहाँ बोला एग्जैक्टली टू, तो हम सिर्फ इन तीनों को ही काउंट करते हैं जिसमें सिर्फ दो हेड हों, तो दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो हमें ये भी काउंट करना पड़ेगा इसमें, ठीक है। तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी होगी वो हो जाएगी हमारे पास चार बट्टे आठ, इसको लिख देंगे एक बट्टे दो। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं सोलवा। सोलहवें क्वेश्चन में बोला है what is the probability of an impossible event, किसी असंभव घटना के घटने की प्रायिकता क्या होगी, तो इसका जो आंसर है वो होगी ज़ीरो, ठीक है।